यहाँ पर P एक प्राइम नंबर है और G एक ग्रुप है जिसका order P raise to the power four है। तो यहाँ पर जो P raise to the power four के डिवाइज़र होंगे, क्योंकि P एक प्राइम है तो डिवाइज़र क्या होंगे, वन होगा, P होगा, यही मेन डिवाइज़र होंगे और इसकी पावर्स जैसे P की पावर टू या P की पावर थ्री और P की पावर फोर, ये सारे डिवाइज़र हो जाएंगे। तो लैग्रेंज थ्योरम से हम ये कह सकते हैं कि जो सब ग्रुप होंगे वो इन्हीं डिवाइज़र में से होंगे, क्योंकि सब ग्रुप का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है। ये हमारा लैग्रेंज थ्योरम का स्टेटमेंट है। लेकिन हमसे यहाँ पर पूछा गया था कि जी में एक ऐसा एलिमेंट होगा जिसका ऑर्डर क्या तो P की पावर फोर होगा, थ्री होगा, टू होगा या P होगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर cauchy theorem का यूज हो रहा है। cauchy theorem क्या कहती है, अगर G एक फाइनाइट ग्रुप है जिसका ऑर्डर जो है उसको P डिवाइड कर रहा है, यानी कि P जो है वो ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड कर रहा है, तो G में एक ऐसा एलिमेंट होगा ही होगा जिसका ऑर्डर P हो जाए। ये cauchy theorem का स्टेटमेंट है और cauchy theorem जो है वो लैग्रेंज थ्योरम से कोरिलेट कर रही है यहाँ पर, यानी कि हमें एक ऐसा सब ग्रुप मिलेगा जिसका ऑर्डर P होगा। यहाँ पर ऑप्शन डी आपका ट्रू है, G always has an element of order exactly P, ये आपका ऑप्शन डी सही है। अब cauchy theorem का हम यहाँ पर यूज क्या कर सकते हैं, मान लीजिए हमें एक abelian group बनाना है, तो आप एक ऐसा ग्रुप लो जो कि प्राइम की पावर में हो या प्राइम ऑर्डर का हो, तो उसके जो फैक्टर हैं वो भी प्राइम ऑर्डर के होंगे। एक हमें सब ग्रुप ऐसा एग्जिस्ट करेगा जिसका ऑर्डर प्राइम होगा और प्राइम ऑर्डर के जो ग्रुप होते हैं या सब ग्रुप होते हैं वो साइक्लिक होते हैं और साइक्लिक एबिलियन होते हैं। तो इस तरह से आप abelian group को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं।